हलो दोस्तों, वेलकम टू दी कॉमिक जोन, निकत जरीन का सफर मेरिकॉम से बेड़त और फिर वर्ल्ड चैंपियन बनने तक की कहानी आज पूरा देश भारते मुक्के बाद निकत जरीन की सफलता का जशन बना रहा है जिनो ने गुरुवार को वोमेंड वर्ल बॉक्सिंग चैंपियंशिप में गोल्ड मेडल जीत कर इतिहास रज़ दिया हाला कि इस यंग बॉक्सर का सफर आसान नहीं रहा क्योंके वो पिछले सालों में बहुत ही कटिन रास्तों से गुजर रही थी जो लोग बॉक्सर को जानते हैं या जिनोंने उनके स्ट्रागल को करीब से देखा है वो बता सकते हैं कैसे उन्होंने अपने खेल के प्रती अपने धन संकल्प और जुनून को आगे बढ़ाया है निखत शोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे थी कि कि वो उलंपिक कॉलिफायर के लिए टीम में अपनी जगा बनाने के लिए यंग बॉक्सर निश्पक्ष अपील के लिए सोशल मीडिया पर पूरी तरह से टूल किया गया था बाद में उन्हें मुकाबला खेलने को तो मिला लेकिन वो इस महान बॉक्सर के आगे एक नौ से हार गई थी जिसके बाद मेरी कॉम ने मैच के बाद उनसे हाथ मिलाना से भी इंकार कर दिया था इतनी शर्मिंदी की का सामना करते हुए बॉक्सर कुछ समय के लिए चुप रही और प्रस्टिक्षन पर ध्यान के इंद्रित करने का फैसला किया उन्होंने हार से उभरने के लिए मीडिया से भी बातचित करना बंद कर दिया पिछली बार जब मीडिया बॉक्सर से बात करने के लिए कामियाब रहा तो उन्होंने सिर्फ एक बात ही कहा मेरा टाइम आएगा हस्दे को ट्विटर पर निगत जरीन फिर से ट्रेंड कर रही थी और बॉक्सर एक्साइटेटी क्योंकि एक बार फिर से ट्रेंड करना उनका सपना था निगत ने अपनी जीत के बाद कहा मैं ट्विटर पर ट्रेंड कर रही हूँ लगातार प्रतिक्रिया देते दिखाई दे रही हलका शुपला नाम के यूजर ने लिखा था कॉंग्रेशुलेशन निखत भारत को एक नई मेरे कौम मिलने के लिए बहुत बहुत शुप कामना है वहीं विजेशिंग नाम के यूजर ने लिखा निकत जरीन बॉक्सिंग की दुनिया की नई नाईका है भारतिय गरोव का प्रतीक है वर्ल बॉक्सिंग चेंपेंशिप जीतकर देश की बेटी ने दुनिया में भारत का नाम रोशन किया जरीन का बाहू बली पंच रिंग के भीतर कहर है और उस भारतिय समाच को भी करारा पंच है जो बेटीयों में बेट बाहू की भावना रखते हैं निदा रह्मान की यूजर ने लिखा जरीन ने खुद को साबित किया है और अपनी पैचान बनाई है अब पूरी दुनिया उन्हें जान रही है आपकी गया रहा है इस बारे में कमेंट सेक्शन पर जरूर बताईए और आखिर में छोटी सी रिक्वेस्ट वीडियो को इस वीडियो में